स्वागत है स्टूडेंट हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा 11 का Biology विषय का क्विज अभ्यास, जो कि सप्ताह 30 और 29 जनवरी 2022 को दिया गया है। पहला प्रश्न है, पौधों के मूल में पाए जाने वाले मूल गोप का क्या कार्य है? तो कार्य है यह कोमल शीर्ष की रक्षा करता है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न नंबर दो है, इनमें से कौन सा मेरिस्टेम मूल और तने की चोटी पर स्थित होता है तथा प्राथमिक ऊतकों का निर्माण करता है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर दो शीर्षस्थ मेरिस्टेम सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर तीन है, सरल ऊतक के एक प्रकार के ए में कोशिकाएं पतली भित्ति वाली होती हैं तथा इनके कोने में सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और पैक्टिन के जमाव के कारण मोटे हो जाते हैं। इनमें प्राय क्लोरोप्लास्ट होता है। ए का नाम है तो कोलेनकाइमा ए का नाम होगा। ऑप्शन नंबर तीन पर सही उत्तर है। इनमें से कौन सा अवयव जाइलम में नहीं पाया जाता? चालनी नलिका नहीं पाई जाती है। ऑप्शन नंबर दो पर सही उत्तर है। इनमें से किस पौधे में फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं पाया जाता है? गेहूं में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है। द्विबीजपत्री मूल के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये इसका उत्तर आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिख के बताएं। आगे का प्रश्न देखते हैं। इनमें से किस पौधे के तने की आंतरिक संरचना में बहुसंख्यक संवहन बंडल एक छल्ले में होते हैं? सेम में। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। इनमें से कौन से ऊतक द्वितीयक वृद्धि में भाग नहीं लेते हैं? तो ऑप्शन नंबर एक शीर्षस्थ मेरिस्टेम भाग नहीं लेते हैं, यह सही उत्तर होगा। कैम्बियम छल्ले की सक्रियता के कारण पित्त की ओर बनने वाली कोशिकाएं परिपक्व होकर बनाती हैं, द्वितीयक जाइलम बनाती हैं, तो ऑप्शन नंबर दो पर सही उत्तर है। वार्षिक वलय में इनमें से किसको गिनकर वृक्ष की आयु का अनुमान का पता लगा सकते हैं? तो शरद दारू और बसंत दारू, ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, लंबी आयु वाले वृक्षों में द्वितीयक जाइलम का भीतरी भाग रेजिन, टेनिन, गोंद और खुशबूदार तेल आदि की उपस्थिति से काले भूरे रंग का और कठोर हो जाता है। यह भाग कहलाता है कठोर दारू। ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, परिचर्म के निर्माण में शामिल है कार्क कैम्बियम, काग या फेलम, द्वितीयक बलकुट या फेलोडर्म, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। इस तरह से बच्चों आपका यह क्विज अभ्यास कंप्लीट होता है। अन्य क्विज अभ्यास देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से और चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।